हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आज मैं आपको एक ऐसी रेमिडी बताने वाली हूँ जिसका इस्तेमाल करने से आप बेदाग, खूपसूरत और बहुत ही अट्रेक्टिव लगने लगेंगे हमेशा आप लोग अपने पिंपल और दाग धब्बे जो आपके चेहरे पर हो जाते हैं टाइम टू टाइम आप उतसे बहुत ज़ादा परेशान रहते हैं तो आज मैं आपको एक ऐसे रेमिडी बताऊंगी जिसका इस्तेमाल करके आप उन दाग धब्बों से या पिंपल्स के दाग से छुटकारा पाएंगे आपकी स्किन बहुत ज़ादा ग्लो करेगी और बहुत ही ज़ादा अट्रेक्टिव लगने लगेगी इसका तीन से चार बार इस्तिमाल करने से आप अपने दाग धब्बों से छुटकारा पा सकते हैं तो आएए मैं आपको बताती हूँ कि क्या है वो घरेलू नुस्खा सबसे पहले हम इसमें यूज करेंगे कोलगेट या आप कोई सा भी टूथपेस्ट यूज कर सकते हैं जो कि वाइट कलर का होना चाहिए तो मैंने इसमें कोलगेट यूज किया है और अब हम यूज करेंगे हल्दी पावडर फ्रेंड्स हम इसमें थोड़ी सी मात्रा मतलब आधा चम्मच हल्दी यूज़ करेंगे हल्दी हमारे स्किन में होने वाले इंफेक्शन को दूर करता है हमारे स्किन को निखार देता है और एक बहुत ही अच्छे मेडिसिन की तरह काम करता है जो इसली हमारे फेस से दाग, धब्बे और अंचाहे स्पॉट्स को खतम करता है तो आप हम इसे बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे अगर यह अच्छे तरीके से मिक्स नहीं हो तो आप इसमें थोड़ा सा और कोलगेट या पेस्ट इस्तिमाल कर सकते हैं जैसे कि मैंने यहापर थोड़ा सा और टूथपेस्ट इस्तिमाल किया है ताकि यह बहुत अच्छे तरीके से मिक्स हो सके और आप देख सकते हैं कि यह mix हो चुका है तो friends यह तैयार हो चुका है हल्दी और toothpaste का mixture तो अब हम इसे use करने के लिए सबसे पहले हमारे face पे जहां पे भी spot है दाग धब्बे हैं या pimple का कोई दाग है तो हम सबसे पहले इसको इस तरीके से इस्तिमाल करेंगे इस तरीके से हम उस जगे पर इस mixture को लगाएंगे friends यह बहुत ज़ादा effective है आप इसका regular इस्तिमाल करेंगे तो आपके दाग धब्बे पिंपल यह सब कुछ बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी खतम होने लगेंगे अगर आपके face में ज़ादा pimple है तो आप इस तरीके से लगा सकते हैं और अगर आपके face में एक दो pimple है तो आप earbud की सहायता से या फिर आप अपने finger tip से उसे इस तरीके से उस जगे पर लगा सकते हैं जहां पे आपको pimple की समस्या हो और अगर बहुत सारे pimple हैं बहुत से दाग धब्बे हैं तो आप इस तरीके से अपने face पे लगा सकते हैं फ्रेंड्स यह बहुत effective है आप इसे कम से कम 10 मिनिट तक अपने pimple पर लगा के रखें और उसके बाद थंडे पानी से इसे wash कर लें या फिर cotton को गीला करके आप इसको clean कर सकते हैं तो फ्रेंड्स आपने देखा यह बहुत ही आसान घरेलू नुस्खा है फ्रेंड्स इससे आप अपने face के pimples को दाग धब्बो को बहुत ही आसान तरीके से remove कर सकते हैं तो मुझे उमीद है कि आप यह घरेलू नुस्खा जरूर try करेंगे और comment box पर मुझे जरूर share करेंगे कि आपको इसका result कैसा लगा तो फ्रेंड्स आप हमारे वीडियो को share कीजे, like कीजे और हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले